Hello friends, this is Anju, welcome to you can do YouTube channel. And आज हम बात करेंगे top 20 one word substitutions की स्टार्टिंग फ्रॉम सी, जो कि बहुत ज़्यादा एग्जाम्स में कंटिन्यूसली पूछे गए हैं और पूछे जा रहे हैं और पूछे भी जाएंगे। सो, हमें एक एक वर्ड को बहुत ध्यान से देखना है। इसी के साथ हम शुरू करते हैं। अब फर्स्ट वर्ड इज़ कैलीग्राफी। कैलीग्राफी क्या होता है? सुलेखन। एक इंसान जो बहुत अच्छी हैंडराइटिंग लिखता है, ब्यूटीफुल हैंडराइटिंग लिखता है, उसकी वो जो आर्ट होती है ना, उसे हम बोलते हैं कैलीग्राफी। जिसकी सुंदर लिखने की कला हो उसे हम कहेंगे कैलीग्राफी, सुलेखन। Clear? Next is your carnage. Carnage होता है हत्याकांड। बहुत सारे लोगों को मार दिया जाता है, मार मारा जाए जिसमें, उसे हम कहेंगे कार्नेज, हत्याकांड। जैसे जलियांवाला बाग भी हत्याकांड था एक, ठीक है। तो जिसमें लोगों को मारा जाए, ना कि वो खुद मरे, जिसमें लोगों को मारा जाए उसे कहेंगे हत्याकांड, कार्नेज। एंड उसमें बहुत ज़्यादा लोगों को मारा गया था, है ना। नेक्स्ट आता है कस्टम इज प्रथा, रिवाज। Usual behaviour of a social group. किसी भी सामाजिक समूह का जो नॉर्मल कस्टम्स होते हैं, रीति रिवाज होते हैं, उन्हें हम कहते हैं कस्टम, ठीक है। Custom is usual behaviour of a social group. Next word is cacophony. इस वर्ड को ध्यान से देखते हैं, इसमें दो रूट वर्ड्स हैं। First root word is your caco. Caco, caco का मतलब हमें हमेशा याद रखना है क्या होता है? कर्कस। कैको कहीं पे भी आ जाएगा, उसका मतलब होता है कर्कस। दूसरा रूट वर्ड है अपना यहाँ पे फोनी। दूसरा क्या है? फोनी। फोनी का मतलब हमेशा याद रखना है वो होता है आवाज़। फोनी को याद रखना है, फोनी होती है आवाज़। तो कैको कर्कस, फोनी आवाज़, हर्ष साउंड, उसे ही तो कहेंगे ना, जो सुनने में बिल्कुल अच्छी नहीं लगती, नॉइस, कोलाहल। तो कैको कैकोफोनी का मीन्स हो गया हर्ष साउंड। नेक्स्ट आता है कॉरिजेंडम। कॉरिजेंडम क्या होता है? कोई भी हमारे पास प्रिंटेड बुक है, उसके अंदर जो भी मिस्टेक्स हैं उनको अगर हम करेक्ट करें तो उसे बोलेंगे corrigendum. Things to be corrected in a printed book. Printed book के अंदर जो चीज़ें करेक्ट करने के लिए दी जाती है दैट इज कॉरिजेंडम। क्लियर? शुद्धिकरण भी बोलते हैं इसे। अगला आता है कैबी और कैब ड्राइवर। किसी भी टैक्सी का चालक होता है, कैब का जो चालक होता है, मतलब उसे चलाने वाला जो होता है, जो ड्राइवर होता है टैक्सी या कैब का, उसे हम कहेंगे कैबी और कैब ड्राइवर या टैक्सी या कैब का ड्राइवर। नेक्स्ट आता है कैनिबल। कैनिबल राक्षस को बोलते हैं, नरभक्षक भी बोलते हैं। एक ऐसा मैन या फिर कोई भी जो कि ह्यूमन फ्लैश को खाए, one who eats human flesh, the man who can eat human flesh, उसे हम कहेंगे कैनिबल, राक्षस, नरभक्षक। Next is your canine. Canine क्यों, पहले हम देखते हैं कि हमारे पास चार टाइप के टीथ हैं, इंसीजर, कैनाइन, मोलर, प्रीमोलर, ये चार टाइप के टीथ होते हैं। जो कैनाइन होते हैं वो डॉग्स के अंदर भी होते हैं, तो उससे रिलेट करके बनाया गया कि जो डॉग लाइक होते हैं उन्हें हम कहते हैं canine. That which is dog like is your canine. Next आता है क्रेडिबल। इसमें भी एक रूट वर्ड है। रूट वर्ड क्या है? क्रेड। क्रेड का मतलब हमेशा याद रखना क्या होता है? विश्वास, बिलीफ। क्रेड अगर कहीं पे भी आ गया तो ये एक रूट वर्ड है जिसका मतलब होगा बिलीफ, विश्वास। क्रेडिबल होता है विश्वसनीय। आगे बी एल ई लगा हुआ है जिसका मतलब तो वैसे भी क्या होता है? योग्य। तो जो विश्वास करने योग्य हो उसे हम कहेंगे credible, that which can be easily believed. Clear? Next word is cajole. खुशामद करना, किसी भी को भी चापलूसी करके खुश करना उसे कहते हैं cajole. Persuade by flattery is cajole. Next is cartographer. Carto means generally maps और चार्ट से बिलोंग करते हैं, एंड एक पर्सन जो कि मैप्स और चार्ट्स को ड्रॉ करें उसे कहेंगे कार्टोग्राफर। और जो मैप्स और चार्ट्स को ड्रॉ करने की जो कला है उसे कहेंगे कार्टोग्राफी। सो कार्टोग्राफर उस इंसान को कहेंगे, उस आदमी को कहेंगे जो कि मैप और चार्ट्स को ड्रॉ करता है, मानचित्रकार। और जो उस कला है हमारी मैप मेकिंग की उसे कहेंगे मानचित्रकला, कार्टोग्राफी। क्लियर? नेक्स्ट वर्ड आता है कैटालॉग। कैटालॉग क्या होता है? पुस्तक सूची। कोई भी हमारे पास बुक्स और आर्टिकल्स की लिस्ट होती है तो उसे हम कहते हैं कैटालॉग। कैटालॉग इज पुस्तक सूची, list of books and other articles. Next word is cemetery. Cemetery क्या होता है? कब्रिस्तान। एक ऐसी प्लेस जहाँ पे कॉप्स को, जो डेड बॉडीज़ होती हैं उनको बरी दफनाया जाता है, उन्हें कहते हैं कब्रिस्तान, सिमेट्री। स्पेलिंग ध्यान से देख लेना इसका, क्योंकि एक सिमेट्री एक वो भी होती है S Y double M E T R Y, मतलब किसी बॉडी के सेक्शन, किसी भी चीज़ को सेक्शनली बीच से काटे तो उनका दोनों आपस में उसके जो पार्ट्स होंगे वो एकदम सिमिलर होंगे, उसे सिमेट्री कहते हैं। और यहाँ पे जो हमारी स्पेलिंग है वो C E M E T E R Y है, सिमेट्री कब्रिस्तान, the place for corpse to be buried. Next आता है सेंटिनरी। सेंटिनरी शताब्दी होता है, सेंचुरी बोलते हैं जिसे सेंटिनरी भी कहते हैं, हंड्रेड एनिवर्सरी इज centenary. Clear? Next आता है कॉल्यूजन। कॉल्यूजन क्या होता है? किसी भी फ्रॉडुलेंट पर्पस के लिए, मतलब कि कुछ गलत उद्देश्य से कोई सीक्रेट एग्रीमेंट किया जाए, मतलब कुछ हमारा पर्पस जो वो फ्रॉड है और उसके लिए भी कोई हम क्या कर रहे हैं, सीक्रेट संधि कर रहे हैं, उसे कहते हैं कॉल्यूजन, कपट संधि, जालसाजी। क्लियर? कॉल्यूजन किसे बोलेंगे? नेक्स्ट आता है कन्वेंटिकल। कन्वेंटिकल क्या होता है? गुप्त धार्मिक सभा।
किसी भी रिलीजियस कोई भी रिलीजियस मीटिंग जो कि सीक्रेटली की जाए उसे बोलेंगे कन्वेंटिकल। रीजन कोई भी हो सकता है, बट रिलीजियस मीटिंग हो और वो सीक्रेट हो तो उसे आप कहेंगे कन्वेंटिकल, गुप्त धार्मिक सभा। नेक्स्ट आता है कॉन्ट्राइट। अब कॉन्ट्राइट को ना हमने कोई काम किया और वो काम गलत हो गया, तो उस काम को करने के बाद एक पश्चाताप होगा कि हमने ये चीज़ गलत कर दी। वो जो बहुत बुरी वाली फीलिंग आ रही है कि बहुत दुख हो रहा है कि हमने ये गलत काम किया। कोई पर्सन बहुत शो कर रहा है कि हाँ मतलब दिख रहा है कि उसने उससे बहुत बड़ी गलती होगी, तो उसे बोलते हैं कॉन्ट्राइट। पश्चाताप से भरा हुआ जो है उसे कहेंगे contrite, showing deep sorrow for wrong doing. Next word is chronological, समय के कर्मानुसार। क्रोनो, क्रोनो, क्रोनो वर्ड जो होता है रिलेटेड टू टाइम होता है, with the sequence of time. तो क्रोनोलॉजिकल क्या बोलते हैं? According to the sequence of time. काफ़ी आपके डिजीज भी जो होते हैं उनके आगे क्रोनो क्रोनो भी लगा होता है, तो उनका मतलब होता है जो लॉन्ग टाइम से टाइम के अकॉर्डिंग चली आ रही होती हैं, ठीक है, तो उन्हें क्रोनोलॉजिकल कहते हैं, according to the sequence of time, समय के कर्मानुसार। Next is your chronology. Chronology क्या होता है? कलकरम विज्ञान। कोई भी डेट फिक्स करने की जो साइंस होती है, कोई भी डेट, इस डेट को ये दिवस बनाया जाएगा, इस चीज़ को ये है, वो ऐसे ही नहीं हो जाता, उसके पीछे कोई ना कोई रीज़न होता है और उस चीज़ की जो साइंस होती है fixing dates is chronology, is chronology, कलकरम विज्ञान। क्लियर? तो इसके साथ ही हमारे ट्वेंटी वन वन सब्सटीट्यूशंस सीखे ख़त्म हो रहे हैं। आगे हम नेक्स्ट वीडियो में फर्दर कंटिन्यू करेंगे। जिसने भी मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया एक बार जाके ज्वाइन कीजिए, क्योंकि इसका पीडीएफ आपको वहीं मिलेगा। ये टेलीग्राम का लिंक है, लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो like, share and subscribe, and ये जो बेल है उसको भी आप ऑल पे क्लिक कर लेना ताकि जैसे ही मैं वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। आप मेरे को Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड अगर जो ए और बी के वन वन सब्सटीट्यूशंस ख़त्म हुए हैं उनका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ओके, सो आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye, tata, see ya, have a good day.